हेलो फ्रेंड्स स्वागत है आपका हमारे सी यूट्यूब चैनल तैयारी विगनर्स की तो आपने थमनेल देखी लिया होगा परियावरण अध्यन से संबंदित सीटेट के लिए बहुती महत्वपूर कोईश्चन है अब सीटेट का एकजाम 8 दिसम्मर को होने वाला है तो आ आपका ए ओप्शन है दत्यकार अविवाव को भाईयों या बहनों द्वारा अपनी छमता के अनुसार किया जा सकता है बी ओप्शन है आपका प्रतिदिन विवेदता और अभ्यास करने के लिए कक्षाकार और फिर ग्रहकार के रूप में दत्यकार देने की आवशकता है C.A. option आपका दत्यकार याकलन का एक मात्र तरीका है और D. option आपका है दत्यकार बच्चों को सूचना खोजने अपने विचारों का निरमाड करने और उच्चारित करने का अवशर प्रदान करता है तो इसका जो correct option है वो है D. दत्यकार जो होता है वो बच्चों को सूचना अपने विचारों का निर्माड करने और उच्चारित करने का निर्माड करता है आई होप आपको समझ में आ गया होगा इसी के साथ देखते हैं नेक्स्ट कोईशन परियावरान अध्यन की कक्षा में सरल प्रियोक और निर्देशन किये जा सकते हैं तो A option है आपका कक्षा में अनुसासन को सुनिक्षित करने है तू बच्चों को नियंतरित करने के लिए B option है बच्चों को स्वैम सीखने के योग बनाने और अवलोकन कोशल को पहना करने के लिए सही हो सकता है C option है आपका उच्च कक्षाओं में क्या किया जाता है उसका अनुकरण करने के लिए D option है आपका बच्चों दारा पूँचे गई प्रशनों पर आधारित विचारों पर चर्शा करने अवलोकनों को दर्ज करने तथा उनका विशलेशन करने के लिए तो इसका जो करेक्ट आंशर है वो option नमर भी है बच्चों को स्वैम सीखने के योग बनाने और अवलोकन कोशलों को पैना करने के लिए परियावरन अध्यन की कक्षा में सरल प्रियोग निर्देशन किये जा सकते हैं नेक्स्ट कोश्चन है आपका दुर्गा नाम दुर्गा एक गाउं में रहती है और लड़की जो लकडी या गोवर की उपले का इधन इस्तमाल करते हुए चूले पर खाना पकाती है पिछले तीन महीनों से उसे तेज खांसी आ रही है इसका कारण हो सकता है तो ए उप्ष आपका इधन जलने से उत्पादित कारवन मोनो ऊक्साइड उसके स्वसंनली में जमा हो गई है और छिय उप्ष करेक्ट बिलकुल एप्रिटित ढखता वह ay यह सी ऑप्शन जलते हुए इधन से उत्पादित काला धुआ जो कार्वन होता है उसके स्वसनली में जमा हो गया है एक विद्ध्याले में राजिस्थान के लिए कक्षा पांच के बच्चों के सैच्छिक ब्रहमड की योजना बनाई ब्रहमड के दौरान बच्चों से आपक कि क्या प्लैनिंग रहेगी एक टीचर की तरह आपको आंसर करना है चीजों की बारे में बिना कोई प्रशन पूछे सभी का अवलोकन करना चाहिए और सी ऑप्शन है उन्हें ध्यान से अवलोकन करना चाहिए टिपडियां दर्ज करनी चाहिए और बाकी बच्चों तथा सि पूछना चाहिए तो इसका जो करेक्ट ऑप्शन है वो है सी ऑप्शन उन्हें ध्यान से अवलोकन करना चाहिए टिपडियां दर्ज करनी चाहिए और बाकी बच्चों तथा सिच्छक के साथ अवलोकन को बांटना चाहिए नेक्स्ट कोईस्चन है आपका रानी अपने घर अयह तो यह और का पूड़ा नीचे दर्साहे गए तरीके से दो धेरियों में अलग कर दिये तो यह कोड़ें की चिलके और सुखी पतियां और यह जो जैम की वोतल साथ की वोतल उप्योग में लाई हुई टूथ पेस्ट ट्यूब प्लास्टिक के खिलों ने तो रीना न नहीं होने वाले सी ऑप्षन है आपका पुने चक्रन किया जा सकता है पुने चक्रन नहीं किया जा सकता घरेलू कच्रा है और द्योगिक कच्रा है तो इसका जो सही है आंसर है वह सबी ऑप्षन अपगटित होने वाले यह जो चीज़ें यह अपगटित हो जाती है और यह जो चीजें हैं ये अपगटिक नहीं होती है ठीक है तो नेक्स्ट आपका क्वेश्चन है दोपैर के वोजन के अवकास के बाद परियावरन अध्यन पढ़ाते समय आप यह पाते हैं कि बच्चे पाठ में रुची नहीं ले रहे तो आप क्या करेंगे यह अप्शन है बच्चों सामगरियों का प्रियोग करेंगे सही हो सकता है प्रक्रण को तुरंत बदलेंगे यह गलत है बच्चों को बाहर मैदान में खेलने के लिए ले जाएंगे तो यह वी गलत है तो इसका करेक्ट आंसर क्या हुआ बी ओप्शन इसका औश्शन हुआ नेक्स्ट कुश्चन है आपका बीज अंकुरण की अवधारना को इस तरह सबसे बहतर तरीके से पढ़ाया जा सकता है तो बीज अंकुरण की अवरधारना को कैसे पढ़ा जाता था वह इसका A option है आपका अंकुरथ बीजों की photo की दिखाना तो ये तो सही नहीं है तथा कच्छा में अंकुरथ बीजों को दिखाना और अंकुरण की प्रक्रिया सपश्ट करना ये भी सही नहीं है बोड पर चित्र बनाते अंकुरन के चड़नों को प्रदर्शत करना ये भी नहीं ठीक है तो बीज बोने अंकुरन के विभिन चड़नों का अवलोकन करने के लिए उनका चित्र बनाने की गतविदी को बच्चों को निस्पादित करने के लिए कहना तो ये आपका बिल्कुल correct answer है D option ओके तो next आपका question है मीरा और दिब्या छोटी लड़कियां है तो एक आपको case study type दी गई है तो इसमें आपको judge करना है कि क्या इसका result आएगा तो मीरा समोसे cutlet और double roti खाना पसंद करती है जबकि दिब्या ऐसा बोजन पसंद करती है जिसमें लहो तत्त की कमी है मीरा और दिब्या को निमलिकित बीमारियों में से कौन सी बीमारियां होंगी तो जो समोसा खाएगी मीरा तो उसमें मोटा पा आएगा और लोतत्त की कमी होगी तो अगर रक्त की कमी होगी तो इसको एनेमिया हो जाएगा तो यह option आपका C option बिलकुल correct है ठीक है next आपका question है नीवू साधारत पानी में डूब जाता है लेकिन नमकीन पानी में तहरता है क्यों ऐसा क्यों होता है तो A option आपका नीवू का गनत तो न अधिक होता है C option है आपका साधारन पानी का गनत नमकीन पानी के गनत तो से अधिक होता है इसलिए नमकीन पानी में नीवू तहरता रहता है नेक्स्ट कोईशन आपका रक्त की जांच द्वारा किसकी उपस्थिति से मलेरिया की पहचान होती है तो ये question सभी को पता होगा कि किसकी जो हमारी red carpals होती है red blood carpals होती है उनमें plasmodium की उपस्तिती से malaria की पहचान होती है नेक्स्ट आपका question है परियाबरन अध्यन की काक्षा में अबदार्नाओं को इस्पष्ट करने के लिए कविताओं और कहानी का प्रियोग करना कहानी कथन का प्रियोग करना तो a option आपका उचित दिसा में बच्चों की उर्जा को संकेंद्रित करना बी option है अपाट को अनंद दायक और रोचक बनाने में मदद करना तो यह आपका बिल्कुल सही आंसर है option नमर सी क्या है question परियाबरन की कश्षा में अबदार्नाओं को इस्पष करने के लिए कविताओं और कहानी कथन का प्रियोग करना कहां तक उचित है कैसे सही होगा कि स्थानी एवं बिस इस्तर पर संसार की प्रकृती को खोजने कलपना करने की योगिता का बिकास करने में मदद करना next question है vitamin ऐसे पदार्थ है तो यह option है हमारी उपाप्चे दर बढ़ा कर भार में कमी लाते है B option है स्वस्त रहने के लिए दवाई के रूप में लिये जाते है C option है आपका पेशियों का बिकास करके हमें ताकतबर बनाते है और जो D option है वो है हीनता जन्न रोगों से बचाओ के लिए थोड़ी मात्रा में आवश्यक है तो vitamin हमारे ऐसे पदार्थ हैं जो हीनता जन्न रोगों से बचाओ के लिए थोड़ी मात्रा में आवश्यक है I hope आपको समझ में आ गया होगा नेक्स्ट आपका question है ग्रामीर छेत्रों में गाय के गोवर से जोपड़ी की दीवारों और फर्स को लीपा जाता है उन्हें क्यों लीपा जाता है खीणों को दूर रखने के लिए चिकना और साफ बनाने के लिए खुरदरा बनाकर घर्षन बनाने के लिए या फर्स को प्राक्रतिक रंग देने के लिए तो इसका जो correct answer है सभी को पता होगा बेरीजी question चिकना और साफ बनाने के लिए नेक्स्ट question है परियावरन अध्यन की पाठि पुस्तक में सहेलिया सामिल करने का निमलिखित मैंसे कौन सा अधेश नहीं है तो A option है स्रिजनात्मक्ता चिंतन की योगिता और उतसुकता का विकास करना B option है बच्चों में आलोचिनात्मक चिंतन सक्ती विक्सित करना C option है बच्चों में तरक्डा सक्ती का विकास करना D option है बच्चों के मस्तिस्क को ब्रहमित करना और उन्हें इस ब्रहम का आनंद उठाने देना तो इसका जो करेक्ट आंसर है वो है D बच्चों के मस्तिस्क को भ्रमित करना और उन्हें भ्रम का आनंद उठाते देना पर्यावरण अध्यन की पुस्तक में पहेलियां जो सामिल की जाती हैं बच्चों के मस्तिस्क को भ्रमित करना और उन्हें इस भ्रम का आनंद उठाते देना ठीके next question है परियावरण अध्यन की कक्षा में बक्चों के व्यक्तियत अनुववों को महत्त देना सिच्छक को लाब पहुचाता है तो A option है उसकी उर्जा बचाने में क्योंकि बच्चे बातचीत करना पसंद करते हैं B option है आपका बच्चों के विसिस्ट अनुववों को जानने में C option है आपका बच्चों की भासा और संप्रेशन कुसलताओं को सुधारने और परमार्जित करने में और D option है आपका बच्चों को बिमर्स को बच्चों के अनुवव संसार से जोडने और विमर्सवा सीखने को बढ़ावा देने से तो इसका जो correct answer वो भी D option है विमर्स को बच्चों के अन्वव संसार से जोडने और विमर्सवा सीखने को बढ़ावा देने से Next question है आपका बच्चों को विमिन प्रकार के इदनों से परचित कराने के लिए सिच्छप क्या करेगा एक लगू फिलिम दिखाने के साथ खाना पकाने के लिए इस्तमाल होने वाले संभावित इदनों के प्रकारों पर वा बच्चों के साथ चर्चा कर सकता है बच्चों से विविन प्रकार की इदनों की सूची बिनाने को कह सकता है यह भी गलत है कच्छा में कुछ इदनों के नमूने देखा सकता है ऐसा हो सकता है पर सबसे जो सही आंसर वो है एक लगू फिल्म दिखाने के साथ खाना पकाने के लिए इस्तमाल होने वाले संभावित इदनों के प्रकार पर वच्चों के साथ चर्चा कर सकता है तो नेक्स्ट आपका कोईश्चन है मांचित्र पढ़ने के लिए आवस्थक कोशल में सामिल है तो ये आप्शन है इस्थान दूरी और दिसाओं की सापेच सिस्थिती को समझने की योगिता बी ऑप्षन है डाइंग और पैंटिंग में बिलक्षन को सलता तू से औप्षन है गिलोव पर इस्थिती दर्साने के लिए स्कैच और गड़नाओं कापीओं करने की योगिता और अभिव्यक्तात्मक योगिताओं को बाहर निकालने के लिए बिलक्षण संप्रेशन कोसल तो इसकी जो सही है आंसर वो है जब हम किसी भी मानशित्र की रीडिंग करेंगे तो उसमें इस्थान चाहिए हमें दूरी पता होनी चाहिए और दिसा पता होनी चाहिए ठीक है पूरपश्य मुत्तर दच्छण ये दिसा पता रहनी चाहिए तो नेक्स्ट आपका कोश्चन है ये देखा गया कि पाचन क्रिया भारकी ये पेच्छा आमासे में अधिक तेजी से होती है क्योंकि ए आपका आमासे के अंदर भोजन का मंधन होता रहता है जिससे उनकी सतय क नमूना आपका बच्चों को वास्त्विक जानकारी से अंतक्रिया करने का अफशर देता है । साथ ही अवलोकन की कुशलता का विकास करता है, B option है, बच्चों को रेल की किराई के बारे में बताता है, C option है, आपका टिकेट में प्रियुक्त बिविन संचिपता छरों का ग्यान उपलब्द कराता है, D option है, निसकर्स पर पूँचने की बच्चों की कुशलता का विकास करता है, तो आपका जो करेक्ट आंसर है, इसमें है A option, बच्चों को बास्तविक जानकारी अंते क्रिया करने का अफसर देता है, साथ ही अवलोकन की कुशलता का विकास करता है, नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका निमलिखित कथनों में से कौन सा प्राथमिक इस तरपर पर्यावरण अध्यन पढ़ाने का उद्देश नहीं है तो आपको यह जरूर ध्यान से पढ़ना है कि उद्देश नहीं लिखा है या अध्देश है लिखा है इसमें confusion हो जाता है तो सामाजिक बातावरण के बारे में उत्सुकता जगाना c option है बच्चों को खोजने की क्रियाओं में लगाना तथा व्यवहारे क्रियाएं करवाना जो संग्यानात्मक और मनशालक कोशलों के विकास में सहायक होती है d option है बच्चों पर आकलन के लिए शब्दावली और परि सब्दावली और परिवासाओं का बोज डालना तो परियावरण अधिन पढ़ाने का उद्देश क्या नहीं है कि आकलन के लिए सब्दावली परिवासाओं पर बोज डालना तो नेक्स्ट आपका question है भैस की पीट पर अकसर बगला एक ग्रेट पच्छी बैठा दिखाई गास पर जाने वाले कीट कहता है इसलिए अधिक पीट पर गहना पसंद करता है धोडिने की पीट पर परजीवी कीट घाता है तो इसका जुक्त अंसार है सभी पिद्याले में परियावरन अध्यान पढ़ाने का अद्देश निरूपित है बच्चों के अंवबों को बारी दुनिया से जोड़ना बच्चों को तकनिकी अзыर्वासाओं से पर परिशित कराना comes also परियाबरन अध्यन से संबंदित तकनीकी सब्दों का आकलन करना और डी ऑप्शन अपने ज्यान का विस्तार करने के लिए बच्चों को सूचना देना कि उन्हें कौन सी पुष्टके पढ़नी है तो इसका करेक्ट आंसर है ए ओप्शन विध्याले में बच्चों के अनभव को बारी दुनिया से जोड़ना नेक्स्ट कॉश्चन है आपका क्वथन और बास्पी करन में अंतर है तो यह ओप्शन आपका क्वथन में द्रब से बास्प में परिवर्तन देखा जा सकता है जबकि बास्पी करन में देखा नहीं जा सकता है तो बी ओप्शन आपका की अवस्था बदल जाते हैं जब कि बाश्पी करन की चुछ होता है है 100 degree centigrade पर होता है तो आपको यह भी याद रखना है कि जो जलका को थनांक होता है वो 100 degree centigrade पर होता है नेक्स्ट कुश्चन है कि एक पुरुस जिसका रक्त ओ है एक रक्त समू वाली इस्तरी से साधी करता तो उसके पहले वच्चे के रक्त समू होने की क्या संभावना है तो 50% 50% वो ए गृप का भी वे भी हो सकता है और 50% ओ गृप का भी हो सकता है नेक्स्ट कुश्चन है आपका तूठता तारा मत्तब जिसे उल्का पिंड कहते हैं वो क्या है एक समान गती से चलने वाला तारा है या भी ओपशन एक चमकता पिंड जो बाईू मंदल में एक समान गती से चलता है औरosition एक तारा जिसके एक सिरे पर पूँच होती है नई डी ओप्शन है आपका उलकाव जो प्रत्वी के बायू मंदल में प्रवेस करते ही आग पकड़ लेता है तो यह आपका जो करेक्ट आंसर है तूटता तारा उलकाव जो प्रत्वी के बायू मंदल में प्रवेस करते ही आग पकड़ लेता है नेक्स्ट कुश्चन है आप प्रतेक सप्टा ग्रहकारी और कच्छा कारी करना भी सिखशक द्वारा सतत और असन्रचनात्मक तरीके के लिए कि अवलोकन को बच्चों और अविवावकों की साथ बांटना प्रतेज आप्चारी परीचाइं और खेल तो टथाओने प्रगति पत्र में दर्ज कराना और डी के से किये गए अब लोकन को बच्चों और अविवाव को के साथ बांटना चाहिए ठीक है तो यह था हमारा आज का इन्वर्मेंट स्टडीज का चोटा सा वीडियो आपको जरूर अच्छा लगा होगा और आपके लिए फ्रूट फुल भी होगा तो आप वीडियो को लाइक कीजिए और शेर भी कीजिए आपके जो भी वाट्स अफ फेस्बुक ग्रूप में उनमें और आपकी जो भी क्वेर इस उन्हें कमेंट वाक्स में मेंशन जरूर कीजिए थैंक यू फॉर वाचिंग